एपिसोड में हम डिस्कस करने वाले हैं फ्यूचर रिटेल स्टॉक के बारे में। स्टॉक में हमने आपको काफ़ी मना किया कि फ्रेश बीइंग या फिर एवरेज आउट करने की गलती नहीं करें। अगर इसे स्टॉक में आपका लाइट इन्वेस्टमेंट है, अगर आपने कम क्वांटिटी होल्ड कर रखा है, जिसके ज़ीरो हो जाने पर भी आपको गम ना हो तभी से स्टॉक को होल्ड करे और जैसा कि हमारा एक्सपेक्टेशन था वैसे ही से स्टॉक ने रिएक्ट भी करा। मोर देन 50 प्रतिशत तक की डाउन ट्रेंड जैसे स्टॉक में विद इन टू मंथ के अधिवेशन में ही देखने को मिला है। ओवरऑल जो डील रिलायंस को लेकर के चल रही थी वो डील विड्रॉल होते हुए दिखाया चौबीस हज़ार सात सौ सौ शून्य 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 के आसपास का, जिसमें कहा था कि जो भी डेट है उसका चालीस प्रतिशत रिलायंस पे करेगी। हालाँकि ये जब डील ही नहीं हुआ तो आप समझ सकते हैं कि जो भी इसका डेट है वो खुद इसको देना पड़ेगा और इसका एक ही ज़रिया है कि इंसॉल्वेंसी के थ्रू जो भी बैंक का लोन है, उस सिक्योर्ड लोन उसको ये पे करें। ओवरऑल जो इंसॉल्वेंसी की और ये कंपनी जाते हुए दिखी है, उसका नेट डेट 12 मई को है और I don't think so कि यहाँ से स्टॉक कमबैक लेगा। ये पैसा लगभग ज़ीरो ही जाना है और अभी भी बहुत लोगों को मैं देख रहा हूँ कि अब रिज़ल्ट करते दिख रहे हैं तो शुरली आप बहुत बड़ा गलती है। अगर आपने बीच स्टॉक को अपडेट करने की गलती करा तो आगे से ऐसी गलती नहीं करें। लाइट पोजीशन है तभी होल्ड करें, बल्क क्वांटिटी हमने हमेशा से आपको कहा था कि होल्ड करने की गलती नहीं करें। जब ट्रेडेबल सिक्योरिटी थी, जब ये ट्रेड हो रहा था तब भी हमने आपको कहा था तो श्योरली I hope की ट्रैप से आप बच रहे होंगे।